दोईवाला में मानसून की बारिश कहर बर पा रही है। नदी नाले उफान पर होने की वज़े से जन जीवन अस्तिवेस्थ हो गया है। यहां की नदियां वा नाले कई घरों को तबाह कर चुके हैं। सडकों वा पुलों को भी भारे नुकसान पहुंचा है। वहें स्थानी के घरों को छतिक्रस्त होने से नहीं बचाया जा सका। आपदा की इस घड़ी में पीडित परिवारों के बेच पहुंचे जन प्रत्मिधियों ने कहा कि बुल्ला वाला गाउं राजा जीज नेशनल पार्क से सटा हुआ है। यहां पार्क से आ रहे हाथी किसानों के इस फ प्रशासन से मांग करते हैं। वहने बीडीसी राजय तड्याल ने कहा कि मेरे पाथ रीवार का मकान बहए गया और वह पानी में फस गया है। हमने पुलिस प्रशासन को सुझित किया जिसके बाद प्रशासन के मदत से उस परिवार को सुरक्षित दार्क निकाला गया। सब्सक्राइब करना चाहूंगा कि इन्हों ने रात को किर्दम से आकर यहां पर मदद पहुचाई और प्रविन भाई यहां पर लगातार बारिश होने से जो राजिवी राट के पारक से जो नाले आ रहे हैं इससे बहुत नुकसान यहां पर हुआ है एक परिवार का तो घर कॉंगर्स जिलाध्यक्ष मोहित उनियाल ने कहा कि इस छेत्र में इतनी बड़ी आपदा आई है लोगों के घर बह गये हैं फसल बरबाद हो गई है हम शासन प्रसासन से मांग करते हैं कि लोगों को उचित मुआफजा दिया जाए कॉंगर्स पूर्व जिलाध्यक्ष ने कहा कि शासन प्रसासन की तरफ से इन लोगों को कोई भी मदद नहीं मिल रही है ये लोग दिहारी मज़दूरी करने वाले लोग हैं अब ये अपने घर को ठीक करें या काम पर जाएं कि अपने पाने फिजा वो अलोगों के लिए भरकों मिफ्वान हो गया वह बहुत गंदी मिफ्वान जाएंगे आह बेख रहे हैं तखल नहीं हो